हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम मैं हूं Nahid Fatima and welcome to my channel. तो I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। और आज है संडे संडे बिरयानी की बिना अधूरी होती है क्योंकि बच्चे हस्बैंड सभी घर पे होते हैं और इन्हें बिरयानी चाहिए होती है। तो आज की Sunday Special Biryani अगर आपको अच्छी लगती है तो ज़रूर से कमेंट में मुझे बताएं एंड फीडबैक मुझसे शेयर करें। एंड ये आज मैंने छोटे दानों की चावल की बनाई है, जिसे हम गोल दाना भी कहते हैं, कई जगहों पे इसे ज़ीरा बत्ती या फिर सोनम मसूरी भी कहते हैं। बहुत ही बढ़िया सी खुशबू होती है इस चावलों में और टेस्ट तो लाजवाब होता है। तो मैंने एक किलो गोश्त को अच्छे से वॉश कर लिया था और उसे ऐड कर दिया है प्रेशर कुकर में। अब हम इसमें डालेंगे चार से पाँच सूखी लाल मिर्चें, दो से तीन तेज़ पत्ते, लौंग इलायची, दालचीनी और काली मिर्चें। इन खड़े गरम मसालों को ऐड कर देंगे हम। अब इसमें डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार, salt as per taste add करेंगे। डालेंगे दो टेबल स्पून अदरक लहसुन का paste, ginger garlic paste add करेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे 150 ग्राम दही, 150 ग्राम दही ऐड करेंगे हम। दही को मैंने अच्छे से फेंट लिया था, बहुत गाढ़ी सी दही थी ये। और इसमें डाल देंगे दो गिलास पानी, अच्छे से मिक्स करेंगे हम। और मिक्स करने के बाद इसको प्रेशर कुक करेंगे। फोर विस्टल आने तक हाई फ्लेम पर चार सीटी लगा लेंगे और उसके बाद पाँच मिनट इसको हम लो फ्लेम पर पकाएंगे। देन इसकी फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। अब हम करेंगे प्याज को स्लाइस। तो मैंने 500 ग्राम प्याज को बारीक स्लाइस कर लिया है। 500 ग्राम आलू को मैंने छील लिया है, इसे हम टुकड़ों में नहीं करेंगे, साबुत रखेंगे। इसमें हम डालेंगे ऑरेंज फूड कलर और एक टीस्पून नमक। इन सभी को डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे हम। इस बिरयानी में आलू का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है, तो मैं तो ज़रूर से ऐड करती हूँ। आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, बट बच्चे हैं तो आलू शौक से खाते हैं तो मैं ऐड कर लेती हूँ। अब मैं एक कढ़ाई लूँगी, उसमें डालूँगी 200 ग्राम तेल, रिफाइंड ऑयल है। इसे अच्छे से गर्म करने के बाद आलूओं को हम फ्राई कर लेंगे। आलू जैसे ही बढ़िया से फ्राई हो जाएंगे, इसका कलर चेंज हो जाएगा तो इसको हम निकाल लेंगे। यहाँ हमारा गोश्त भी अच्छे से पक चुका है। ढक्कन को हटाएंगे और चेक करेंगे गोश्त हमारा अच्छे से गल गया है या फिर नहीं। चार सीटी में हमारा गोश्त बहुत ही बढ़िया से गल जाता है। अगर आपका ना गले तो फिर आप एक दो सीटी और लगा लें। तो देखिए बहुत ही बढ़िया से हमारा गोश्त अच्छे से नरम हो चुका है। तो सारे गोश्त को हम अलग निकाल कर रख लेंगे। इसमें डाल देंगे आधे नींबू का रस। तो बड़े साइज़ का नींबू है, छोटे नींबू हैं तो आप एक पूरा डाल लें। और सारा गोश्त हम सेपरेट कर लेंगे यखनी में से। खड़े गरम मसालों को हटा देंगे, डिस्कार्ड कर देंगे और एक अलग बर्तन में रख लेंगे इस उबले हुए गोश्त को। अब इस बची हुई यखनी में डाल देंगे हम फ्राई किए हुए आलू और आलू को हम एक सीटी लगा लेंगे। अब जिस ऑयल में हमने आलू को फ्राई किया था उसी में हमने प्याज को भी फ्राई करनी है। तो 500 ग्राम प्याज है, इसको हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक, क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। हमने बनाना है इसका बिरिस्ता। बिरिस्ता बिरयानी का बहुत ही ख़ास पार्ट होता है। तो अगर प्याज को एकदम बारीक स्लाइस करेंगे और हाई फ्लेम पर ज़्यादा तेल में इसको हम फ्राई करेंगे तो हमारा बिरिस्ता बहुत ही बढ़िया सा रेडी होगा। तो ये गोल्डन हो चुका है, गोल्डन ब्राउन कलर का। तो इसे हम निकाल कर एक प्लेट में फैला लेंगे, ठंडी होने के लिए रख देंगे इसे हम।
और अब इस बचे हुए तेल में डालेंगे हम दो से तीन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और उसे अच्छे से भूनेंगे हम जब तक कि उसे कच्चापन ना चले जाए, उसकी रॉ स्मेल चली ना जाए। तो बहुत अच्छे से मैंने अदरक लहसुन को भून लिया है पाँच से छः मिनट और ये गोश्त को हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने यखनी में से अलग करके रखा हुआ है। अब इस गोश्त में हम ऐड करेंगे लाल मिर्चों का पाउडर और टू टेबल स्पून लाल मिर्चें डालेंगे हम, ये तीखी वाली हैं। अगर आपकी तीखी नहीं है तो आप तीन टेबल स्पून ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे वन टेबल स्पून गरम मसाला and one tablespoon biryani masala. तो मेरा होममेड गरम मसाला है और होममेड बिरयानी मसाला है। अगर आप मार्केट का यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करें। अब इसमें डाल देंगे हम आधी फ्राई की हुई प्याज। जो प्याज हमने फ्राई की थी उसमें से आधी हम इसमें डाल देंगे, आधी हम रखेंगे लेयरिंग के लिए, जो कि हम बिरयानी को असेंबली के टाइम डालेंगे। गोश्त को हमें भूनना है चार से पाँच मिनट बढ़िया तरीके से मसालों के साथ। उसके बाद जो हमारी यखनी बची हुई है, आलू को हम निकाल के अलग रख देंगे और ये यखनी में से खड़े गरम मसाले निकाल कर इसको हम ऐड कर देंगे गोश्त के अंदर। दस से बारह मिनट हम यखनी के साथ गोश्त को कुक करेंगे और फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। अब हम चढ़ाएंगे पानी चावलों को उबालने के लिए। लौंग, इलायची और नींबू डालेंगे इसमें हम। नमक डालेंगे चार से पाँच टेबल स्पून। नमक थोड़ा ज़्यादा जाता है क्योंकि हम चावलों को उबाल कर इसमें से निकाल लेंगे। जैसे पानी हमारा उबल जाएगा इसमें हम डालेंगे अपने भिगोए हुए चावलों को। चावल हमारे जैसे सिक्सटी परसेंट तक कुक हो जाएंगे तो इसे हम निकाल लेंगे और एक अलग बर्तन चलनी में रख लेंगे। एक बड़ा पॉट ले लेंगे जिसमें हमने बिरयानियों को दम देना है और सबसे नीचे हम रख देंगे अपने उबले और फ्राई किए हुए आलूओं को और उसके बाद हम डाल देंगे सारा गोश्त जो हमने पका कर रखा है यखनी के साथ। यखनी थोड़ी ज़्यादा है, इसी में ही हमारे चावल दम होंगे, इसलिए हमने चावल को सिक्सटी परसेंट तक ही कुक करना है। अगर हम अस्सी परसेंट तक चावल को कुक करेंगे तो हमने यखनी को सुखा देना है। इसमें हम डाल देंगे थोड़े से धनिया, पुदीना और हरी मिर्ची। ना ही तो ये बिरयानी कोलकाता स्टाइल है और ना ही हैदराबादी, ये मेरे स्टाइल की बिरयानी है। और इस तरीके से बिरयानी जब आप बनाएंगे तो सभी को बहुत पसंद आएगी। इसके ऊपर से डालेंगे हम फ्राई की हुई अनियन और इसमें डाल देंगे आधा नींबू का रस। जो कोलकाता स्टाइल बिरयानी होती है उसमें धनिया पुदीना नहीं जाता है और जो हैदराबादी बिरयानी होती है उसमें आलू नहीं जाते हैं। तो ये बिरयानी मैंने थोड़ी सी हटके बनाई है और इनका टेस्ट भी बहुत ज़बरदस्त है। अब इसके ऊपर हम सारे चावलों को ऐड कर देंगे। दो ही लेयर हमने लगानी है, नीचे गोश्त आलू की और ऊपर सारे चावलों की। सारे चावलों को मैंने ऐड कर दिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक गिलास दूध। चावल हमारे सिक्सटी परसेंट हैं तो ये दूध और जो नीचे का यखनी है उसी में हमारे बिरयानी बहुत ही अच्छे से दम लग जाएगा। अब हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल जो मैंने गोश्त के ऊपर से निकाल लिया था और डाल देंगे थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर।
इसके ऊपर से डाल देंगे हम अपने फ्राई किए हुए अनियन जो आधी हमने बचा कर रखी हुई है। और खुशबू के लिए इसमें हम डालेंगे मीठा अतर और केवड़ा वाटर।
मैंने और भी बहुत सारी बिरयानियों की रेसिपी अपने चैनल पर अपलोड की हैं, मैं उन सब का लिंक डिस्क्रिप्शन पर डालूँगी, आप उसे भी ज़रूर से चेक करें। एंड रेसिपी अच्छी लगती है तो फ्रेंड्स फैमिली में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर दें, इससे मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। थोड़ा सा देसी घी डालेंगे और इसको हम दम लगा देंगे। 10 मिनट एकदम हाई फ्लेम पर पकाना है हमें। 10 मिनट के बाद इसे हम 25 मिनट के लिए रख देंगे लो फ्लेम पर, देन की देन इसकी फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे। और ये ज़बरदस्त खुशबू वाली हमारी बिरयानी रेडी है। टेस्ट में भी ज़बरदस्त है और देखने में तो ये लगी रही है टेम्पटिंग। बस इसको हम अच्छे से एक एक साइड से मिक्स करेंगे और कर लेंगे सर्व। बहुत ही लाजवाब सी ये हमारी, और नीचे बिल्कुल भी पानी नहीं है, इतना यखनी हमने इसमें छोड़ा था मगर ये पूरा एब्जॉर्ब कर लिया है राइस ने। गोश्त, चावल और आलू एकदम परफेक्टली कुक हैं। तो अब हम इसको सर्व करेंगे। तो ये बिरयानी रायते के साथ, कुचुम्बर के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप भी इस संडे, इस फ्राइडे इस बिरयानी को ज़रूर से ट्राई करें। फीडबैक मुझसे शेयर करें कि आपको ये बिरयानी की रेसिपी कैसी लगी।
तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। मिलूँगी एक और नई रेसिपी के साथ।
रेसिपी को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अल्लाह हाफिज़, take care and bye bye.